Hello everyone and welcome back to our YouTube channel Savvy Forensics. और आज का ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी को wish you a very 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 happy Holi. आप सभी लोगों ने I hope बहुत अच्छे से कल होली को एंजॉय किया होगा एंड अब वापस से अपनी स्टडी की तरफ मूव कर जाते हैं। अब फिर से बहुत ही ज़्यादा एनर्जी के साथ में अपनी प्रिपरेशन को और ज़्यादा इन्हेंस करते हुए पढ़ते रहना है, ठीक है। सो, बेसिकली I hope आप सभी को पता चल चुका होगा कि हमारा जो अब बहुत टाइम से आप सभी की Quiz के लिए डिमांड हो रही थी, Mcq's के लिए डिमांड हो रही थी, तो उसका भी सॉल्यूशन हमारे, uh, अब आ चुका है। बेसिकली एक ब्लॉग है तो वहाँ पर आपको जाना है और, uh, हर ऑल्टरनेट डेज़ पर वहाँ पर आपको कुछ Quiz मिलेंगी, टेन क्वेश्चंस की, ट्वेंटी क्वेश्चंस की, वो डिपेंड करेगा, और वहाँ पर आपको क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। उससे आपकी जो प्रैक्टिस हो रही है वो भी कंटिन्यूअस चलती रहेगी। बेसिकली वहाँ पर आपको कुछ प्रीवियस ईयर के Mcq's मिलेंगे, साथ में कुछ नए लेटेस्ट जो मैं खुद से क्वेश्चंस को डिज़ाइन करूँगी वो क्वेश्चंस भी वहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो इससे क्या रहेगा, आपको आपकी खुद की मार्किंग भी पता चलेगी, बेसिकली आपने कितने क्वेश्चंस को अटेम्प्ट किया, उसके अकॉर्डिंग आपके कितने स्कोर्स आए, वो सब आप वहाँ पर देख पाएंगे। और हर एक क्वेश्चन का जहाँ पर रिक्वायर्ड होगा किसी भी क्वेश्चन की डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन का, तो वो भी आपको हर एक क्वेश्चन के नीचे वहाँ पर आपको अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ें I hope आप सभी को बहुत ज़्यादा बेनिफिट करेंगी, तो इस वजह से उस वेबसाइट पर विजिट ज़रूर से करिएगा। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से आप जा सकते हैं। उसके अलावा जस्ट आप सर्च करिएगा savvyforensics quiz dot blogspot dot com, तो वहाँ से आपको डायरेक्टली भी अवेलेबल हो जाएगा। उसके अलावा टेलीग्राम, फेसबुक वगैरह हर जगह मैंने वो चीज़ शेयर कर दी है, तो वहाँ से भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तो हो गई कुछ बेसिक सी बात जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट थी। एंड अभी स्टार्ट कर लेते हैं। एंड यहाँ पर आज हम बात करने वाले हैं Questioned Documents पर। Questioned Documents के Part-19 पर एंड यहाँ पर हम देखेंगे Torn Documents क्या होते हैं। इससे पहले हमने बात कर ली थी जो आपके चार्ट Documents होते हैं वो क्या होते हैं। I hope so आप सभी ने वाले वीडियोस को देख लिया होगा। बेसिकली जितने भी प्रीवियस वीडियो हैं उनको देखते हुए चलेगा। ये सारे के सारे वीडियोस जो हैं आपके NET के एग्जाम में आपको डेफिनेटली बहुत ज़्यादा हेल्प देने वाले हैं, ठीक है। तो आज के इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। एंड उससे पहले आपके लिए है एक क्वेश्चन। क्वेश्चन है आपके सामने, in case of torn documents after arranging all the pieces of torn document, which of the following is used to preserve it for further examination? जितने भी आपको Torn Document मिलते हैं उनको अरेंज करने के बाद में जो आपके पीसेस होते हैं डॉक्यूमेंट के, Torn Document के, उनको अरेंज करने के बाद में उनको प्रिजर्व करने के लिए आगे के फर्दर एग्जामिनेशन करने के लिए जब उनको प्रिजर्व करते हैं तो उसमें से ये आप ऑप्शंस हैं, इसमें से आपको क्या-क्या चीज़ों का यूज़ करना होता है या क्या आप इसमें से यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो इसका आप हमें कमेंट सेक्शन में आंसर ज़रूर से बताइएगा। इससे क्या रहता है कि आपकी प्रिपरेशन और ज़्यादा अच्छी होती चली जाएगी। यहाँ पर जो रेगुलर वीडियोस आते हैं, यहाँ पर तो रोज़ आपको एक एमसीक्यू मिलता ही है। उसके अलावा आपको हमारी वेबसाइट पर बहुत सारे Mcq's प्रैक्टिस करने के लिए मिल जाएंगे, तो वहाँ पर भी आप जा सकते हैं, ठीक है। तो अभी हम स्टार्ट कर लेते हैं एंड यहाँ पर देख लेते हैं बेसिकली। सो जो आपके Torn Documents होते हैं, टॉर्न का क्या मतलब होता है? अगर आप सिर्फ टॉर्न को समझें तो टॉर्न का मतलब होता है फटे हुए। जब कोई भी चीज़ फटी हुई होती है, कोई डॉक्यूमेंट है वो फटा हुआ होता है, तो उसको हम बोल देते हैं Torn Documents, ठीक है। तो जब कोई भी डॉक्यूमेंट जानबूझकर दो या दो से ज़्यादा पीसेस में फाड़ दिया जाता है, जैसे कि आपका कोई सुसाइड नोट हो गया, कोई रैमसन नोट हो गया, कोई आपका, अ, जो थ्रेटनिंग वाले केसेस होते हैं, तो वो सारे जो आपके नोट्स होते हैं, या फिर जैसे कि कुछ आपके Documents रहते हैं आपकी प्रॉपर्टी से रिलेटेड, या फिर आपकी, अ, पैटर्निटी वगैरह, तो इस तरह के जो आपके केसेस के Documents होते हैं उसमें कुछ लोग जानबूझकर कुछ Documents को फाड़ देते हैं, कुछ चीज़ों को छुपाने के लिए Documents को फाड़ दिया जाता है। तो वो जो आपके फटे हुए Documents होते हैं उन्हीं Documents को हम कहते हैं Torn Documents, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, any document which is deliberately made into two or more pieces of fragments by tearing, shredding it apart physically constitutes a torn document. Torn document can be expected in cases of leaking of competitive examination papers, intentionally destroying the important document, etc., for excluding the evidence, anonymous और ransom letters, suicide notes, etc. So ये वही चीज़ है जो मैंने अभी आपको एक्सप्लेन करी है, इसको आप अच्छे से पढ़िएगा तो आपको चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाएंगी, ठीक है। आगे मूव करते हैं। सो यहाँ पे क्या है, जो आपके Torn Documents होते हैं बेसिकली उनकी क्या Characterstics होती हैं, क्या उनकी कैरेक्टरिस्टिक फीचर होते हैं। सो, जितने भी आपके Documents होते हैं इस तरह के Torn Documents होते हैं, वो बेसिकली आपको पीसेस के फॉर्म में दिखेंगे, मतलब छोटे-छोटे से टुकड़े जो होते हैं उन्हीं के फॉर्मेट में आपको इस तरह के Documents देखने को मिलते हैं। और यहाँ पर जब इस तरह के डॉक्यूमेंट होते हैं तो उनके एजेस को ध्यान से देखना बहुत ही ज़्यादा रिक्वायरमेंट हो जाता है, क्योंकि जब आप उनके एजेस को केयरफुली देखते हैं तो उससे आपको नज़र आता है वहाँ पर कि कोई स्पेसिफिक एरिया है उस Torn Documents का जिसकी हेल्प से हम कुछ आइडेंटिफाई कर सकें, या फिर कोई स्पेसिफिक एरिया है जो आपका एज होता है उसके बेसिस पर जो आपके Torn Documents हैं उनको हम अरेंज कर पाएँ, ठीक है। तो इसलिए वो जो आपके एजेस होते हैं उनको केयरफुली देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। उसके अलावा Torn pieces of the document should be collected and tried to arrange it properly. जब आपके Torn Documents आपको मिलते हैं तो उसको आपको कलेक्ट कर लेना होता है बहुत ही केयरफुली कि आपका कोई भी उसमें से एक भी टुकड़ा वहाँ से गायब ना हो। जितने भी वहाँ पर अवेलेबल हैं उनको बहुत ध्यान से अच्छे से उठा लेना होता है और कोशिश करनी होती है कि जितने भी आपको वहाँ पर आपके पीसेस मिले हैं उस पेपर के, तो आप उसको प्रॉपरली अरेंज करें, ठीक है। बेसिकली ये आपको जो वहाँ पे इन्वेस्टिगेशन कर लिए जाते हैं उनको अरेंज नहीं करना होता है, वो बस पैक करके भेज देते हैं लैब में और लैब में जो साइंटिफिक ऑफिशियल्स होते हैं वो उसको अरेंज करते हैं, ठीक है। इसके अलावा after the pieces are arranged properly it should be photographed and then the restoration process is carried out. जब आप पूरा अरेंज कर लेते हैं, आपके सामने एक प्रॉपर डॉक्यूमेंट बन जाता है, फिर आपको उसको फ़ोटोग्राफ लेनी होती है, उसकी एक फ़ोटो आपको क्लिक करनी होती है और फिर उसको रिस्टोरेशन प्रोसेस के लिए फर्दर आगे का उसकी प्रोसेस होती है, ठीक है। मतलब उसमें से जो भी आप इंफॉर्मेशन डिराइव कर सकते हैं वो सब आपको निकालना होता है, तो ये सारा कुछ काम वहाँ पर किया जाता है। ये तो आपकी हो गई बेसिकली Torn डॉक्यूमेंट की कुछ कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स। अभी हम आगे मूव करते हैं और यहाँ पर इनके जो प्रिजर्वेशन होता है वो आपको किस तरह से करना चाहिए। सो, इनके प्रिजर्वेशन में जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है वो ये है कि जो आपके इस तरह के डॉक्यूमेंट होते हैं उनको एयर से बचाना चाहिए। जब आप Torn डॉक्यूमेंट के कलेक्शन के लिए जाते हैं तो वहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा केयरफुल ये होना चाहिए कि किसी भी तरह का कोई भी एयर का वहाँ पर कांटेक्ट ना हो, वहाँ पर एयर ज़रा सी भी ना आए। अगर थोड़ी सी भी वहाँ पर हवा लग जाएगी तो वो Documents उड़ जाएंगे, उड़ जाएंगे, फिर आप उनको पूरी तरह से कलेक्ट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि हो सकता है इस तरह से आपका एक आधा जो उसका टुकड़ा था, एक आधा जो उसका पीस था वो गायब हो जाए। तो इस वजह से इसको प्रिवेंट करना चाहिए एयर से। उसके अलावा अगर आपको वहाँ पर Torn डॉक्यूमेंट के कुछ पीसेस मिलते हैं तो उनको सबसे पहले तो आपको एक पॉली बैग में डालना होता है। सारे Documents को इस तरह से उठाना है कि उसमें कोई भी फोल्ड ना पड़े, कोई भी पीस वहाँ से गायब ना हो, जितना जो कुछ जैसा वहाँ पर अवेलेबल है उसको एज it is वैसे ही एक पॉली बैग में कलेक्ट कर लेना चाहिए। पॉली बैग में कलेक्ट करने के बाद में उस पॉली बैग को जिपलॉक करके दूसरे एक बॉक्स में ट्रांसफ़र करते हैं और उस बॉक्स के ऊपर प्रॉपर लेबलिंग कर देते हैं कि ये बेसिकली क्या केस नंबर है, क्या केस है और इससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होती है वो सारी के सारी उस पर नोट डाउन कर देते हैं, ठीक है। इसके अलावा while preservation of the torn document it is necessary to look for any fingerprints on the piece of paper which can be lead which can lead us to the suspect. So basically जितने भी वहाँ पर आपके Torn Documents होते हैं तो जब उनका एग्जामिनेशन किया जाता है तो उस टाइम पर ये चीज़ बहुत ध्यान से देखनी चाहिए कि उन Documents पर किसी भी तरह की कोई भी फिंगरप्रिंट्स तो अवेलेबल नहीं है, क्योंकि अगर वहाँ पर फिंगरप्रिंट्स अवेलेबल होंगे तो वो आपका डायरेक्टली लिंक कर सकता है आपके सस्पेक्ट तक, ठीक है। तो जब आपके सामने सस्पेक्ट का हो जाएगा कि ये, ये आपके सस्पेक्ट हो सकते हैं तो उससे आप डायरेक्टली बहुत ही आसानी से जो भी आपके कल्प्रिट होते हैं उनको पकड़ सकते हैं, ठीक है।
तो इसी वजह से जब आप, अ, Torn Document का कलेक्शन कर रहे होते हैं तो उस टाइम पर आपको अपने बेयर्ड, अ, जो हैंड्स होते हैं उनसे Documents को नहीं टच करना चाहिए। जब तक आपने ग्लव्स नहीं पहने हैं अपने हैंड्स में तब तक आप उनको टच नहीं करेंगे। और जब भी उनको उठाना है तो बहुत ही केयरफुली उठाना है और इस तरह से उठाना है कि एक तो वहाँ से कोई भी पेपर का पीस गायब ना हो। उसके अलावा उन Documents पर आपको ये मान के चलना है कि उस पर वहाँ पर कुछ फिंगरप्रिंट्स अवेलेबल होंगे, ठीक है। तो इस केस में आपको इतना केयरफुली उठाना है कि वहाँ से किसी भी तरह का कोई भी फिंगरप्रिंट गायब ना हो, उसमें किसी भी तरह का फिंगरप्रिंट्स में कंटामिनेशन ना हो, ठीक है। तो ये कुछ हो गया। इसके अलावा all the information regarding the evidence should be written on the box which is then transfer to the expert. So basically वही लाइन है जो आपके आपने पॉली बैग को अपने एक बॉक्स में ट्रांसफ़र कर दिया था, उसके बाद में जो बॉक्स था जो पूरा आपने पैक करके सील कर दिया था उसके ऊपर पूरी आपको लेबलिंग करनी होती है, जो भी उस केस से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं, बेसिकली क्या केस नंबर है, क्या पनिशमेंट है, किस तरह का केस है, क्या-क्या इसमें देखा गया है, इसमें किस तरह के एग्जामिनेशन की रिक्वायरमेंट है, तो वो सारा कुछ आपको बॉक्स के ऊपर लेबल करके तब वहाँ पर लैब में आपको सेंड करना होता है, ठीक है। और बाकी इसके डिटेल में अगर आपको जानना है क्या-क्या लेबलिंग करनी होती है, कौन-कौन वहाँ तक लेके जाता है, लैब तक किस तरह से ट्रांसफ़र होता है, तो उसके लिए आप हमारे प्रीवियस वीडियोस में जा, जा सकते हैं। अप्रॉक्स वन ईयर, अ, पहले मैंने वो वीडियोस, अ, बनाए थे, तो उसकी पूरी प्लेलिस्ट है, तो वहाँ पर आपको सारा कुछ अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आपको ऊपर एक आई बटन दिख रही होगी, तो वहाँ से आप डायरेक्टली जा सकते हैं, वहाँ पर आपको सारे के सारे वीडियोस अवेलेबल हो जाएंगे और वहाँ पर पूरा डिटेल में हमने उसको डिस्कस किया था, ठीक है। तो उन वीडियो को देख लेंगे तो आपको ये चीज़ समझ में आ जाएगी बेसिकली मैं यहाँ पर क्या कहना चाह रही हूँ। तो ये हो गया आपका प्रिजर्वेशन। एंड अभी हम आगे मूव करते हैं और अब हम बात कर लेते हैं इनके डेसिफरमेंट की। डेसिफरमेंट क्या मतलब है, इनके जो Documents, Torn Documents होते हैं, इनका एग्जामिनेशन हम किस तरह से करते हैं। सो, यहाँ पे क्या है, all the pieces should be spread on a large table and it should be take care of that there should be no air which can blow off the paper pieces. So basically जब आपके पास लैब में जो Documents थे वो पहुंच गए, Torn Documents लैब में एग्जामिनेशन के लिए पहुंच गए, तो जो एग्जामिनर होता है, जो उनको एग्जामिन कर रहा होता है, वो पहले तो जितने भी Torn Document के पीसेस होते हैं उनको एक बड़ी सी टेबल के ऊपर सारे के सारे आपके पीसेस को फैला लेगा। और जब ये काम कर रहे होते हैं तो उस टाइम पर उनको ये बहुत ध्यान रखना चाहिए कि वहाँ पर किसी भी तरह का कोई भी एयर ना प्रेजेंट हो। एयर होगी तो वो सारे पीसेस को उड़ा देगी, सब उड़ जाएंगे जो है, तो आपको मिलेंगे नहीं। तो इस वजह से वहाँ पर आपको ये ध्यान रखना चाहिए कि वहाँ पर किसी भी तरह का एयर अवेलेबल ना हो। इसके बाद में फिर आप कोशिश करेंगे उन वो जो Documents आपके अलग-अलग पड़े हैं पजल फॉर्मेट में हैं, तो आपको उनको अरेंज करना होता है। अरेंज करने के लिए आपको बहुत सीक्वेंस में चलना होता है कि जो भी आपके पास डॉक्यूमेंट आए हैं तो आप एक तरफ से एक एक, अ, पीस को देखते हुए ध्यान से चलेंगे कि कौन सा किस तरह से हो सकता है। बेसिकली जब आप वहाँ पर एग्जामिन कर रहे होते हैं तो वहाँ पर आप जब कॉर्नर पीसेस ढूंढ लेंगे, टॉप के पीसेस ढूंढ लेंगे, जो आपके बॉटम साइड के पीसेस होते हैं वो आप ढूंढ लेंगे, तो ये आप अलग-अलग सेपरेट सेपरेट करते जाइए, टॉप के अलग, बॉटम के अलग, साइड के अलग, साइड के अलग, एजेस के अलग हो जाएंगे और जो आपके बीच के आपके पीसेस होंगे उनको आप अलग कर देंगे, ठीक है। तो इस तरह से आपके पास एक अलग-अलग सेट बन गया। अब उसमें से आप एक तरफ से स्टार्ट करिए, जो आपकी कॉर्नर एज था उससे स्टार्ट करिए एंड then आप लिंक करते हुए उसको पूरा पजल को सॉल्व कर लेंगे। वो पूरा आपके पास डॉक्यूमेंट धीरे धीरे करके, थोड़ा सा टाइम लगेगा लेकिन धीरे धीरे करके वो पूरा का पूरा जो आपका पेज होगा वो अरेंज हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पर क्या लिखा है, बेसिकली ये वही लाइन है, the pieces are join to each other like in a puzzle according to their geometrical shape. जो उनका ज्योमेट्रिकल शेप होता है उसके बेसिस पर आप एक एक करके धीरे धीरे से पेशेंसली आराम से करते हुए जाएंगे तो वो आपका बन जाएगा पूरा, ठीक है। इसके बाद में जब आपका पूरा डॉक्यूमेंट तैयार हो जाता है तब आपको उसकी फ़ोटोग्राफ लेनी होती है 90 डिग्री पर नॉर्मल लाइट में। मतलब जब आप किसी भी तरह के एविडेंस का फ़ोटोग्राफ करते हैं तो वहाँ पर आपको जो फ़ोटो लेनी होती है वो आपकी राइट एंगल पर होनी चाहिए। मतलब ये नहीं कि आप किसी भी एंगल से फ़ोटो ले रहे हैं, आपका एग्जैक्ट 90 डिग्री पर आपकी फ़ोटो आपको लेनी चाहिए। और जब आप फ़ोटो लेते हैं तो उस टाइम पर आपको बिल्कुल नॉर्मल लाइट में फ़ोटो लेनी होती है, ठीक है। इसके बाद में जब आपका पूरा बन गया फिर आपको इसको प्रिजर्व करना होता है ताकि आप इसमें फर्दर एग्जामिनेशन को कर पाएँ, क्योंकि आपने सिर्फ अभी तक अरेंज कर पाया है। अगर आप इसको वापस से उधर रख देंगे तो फिर ये आपका मिक्स हो जाएगा, फिर से आपको इतनी मेहनत करनी पड़ेगी। तो इसके लिए अगर आप चाहते हैं कि ये जैसा मैंने बना लिया है अब ये ऐसा ही रहे, तो इस वजह से आपको इसको ज्वाइन करना होता है। ज्वाइन करने के लिए यहाँ पर आप यूज़ कर सकते हैं गम अकेशिया, और इसके अलावा यहाँ पर आप यूज़ कर सकते हैं पर्सपेक्स। पर्सपेक्स क्या होता है, जो आपकी दो ग्लास शीट होती हैं, ग्लास शीट्स जो होती हैं उनके बीच में अरेंज करना, ठीक है। तो ये पर्सपेक्स को मैं ऑलरेडी बहुत बार बता चुकी हूँ, I hope आपको पता होगा बेसिकली पर्सपेक्स क्या होता है। तो यहाँ पर आप Torn Documents को रखने के लिए गम अकेशिया का यूज़ कर सकते हैं, पर्सपेक्स का यूज़ कर सकते हैं। पर्सपेक्स अगर किसी ने पुराना वीडियो नहीं देखा तो मैं उनको बता देती हूँ। जैसे कि ये आपकी एक ग्लास शीट है, ये आपकी दूसरी ग्लास शीट है, इन दोनों के बीच में ये जो आपका बीच का ये जो स्पेस है, इस स्पेस में आपको अपने डॉक्यूमेंट को रखना होता है। और then दोनों ही शीट्स के बीच में जब आप इसको इस तरह से जो पूरा सिस्टम बनाते हैं तो इस पूरे ही सिस्टम को हम बोलते हैं पर्सपेक्स, ठीक है। तो ये चीज़ होती है। I hope यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा कि बेसिकली जो आपके Torn Documents का एग्जामिनेशन होता है वो किस तरह से होता है। अब यहाँ तक क्या हुआ, आपका पूरा डॉक्यूमेंट बन गया, आपने उसको प्रिजर्व कर लिया। अब इसके बाद में आपको उसका एग्जामिनेशन करना होता है। एग्जामिनेशन करने के लिए वो डिपेंड करता है कि किस तरह के क्वेश्चंस आपसे पूछे गए हैं।
वो जो भी ऑफिशियल्स आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि आपको इसमें इसमें ये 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 एग्जामिनेशन करना है, आपको वही वही करना होता है। फॉर एग्जांपल जैसे कि आपका पूरा एक डॉक्यूमेंट बन के तैयार हो गया, अब आपको उसमें हैंड राइटिंग का मैच करना हो सकता है। उसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि वो जो भी डॉक्यूमेंट में जो कुछ लिखा था उसको पढ़ना कि बेसिकली उसमें क्या लिखा था और उसको फाड़ने का क्या मोटिव हो सकता था, ये सब कुछ समझना, हैंड राइटिंग कंपैरिजन करना, हैंड राइटिंग के बेसिस पर उस पर्टिकुलर को आपका डिटेक्ट करना कि कौन किसका ये हैंड राइटिंग हो सकती है, कौन सस्पेक्ट हो सकता है। उसके अलावा जो भी Documents थे तो उस पर किसी भी तरह का अगर कोई भी फिंगरप्रिंट अवेलेबल है तो उसको डिटेक्ट करना, फिर उसका एग्जामिनेशन करना और फिर उसके बेसिस पर सस्पेक्ट को आइडेंटिफाई करना। तो ये सारी चीज़ें आपकी होती हैं Torn Document के एग्जामिनेशन के टाइम पर। और अभी हम इसको एक डायग्राम की हेल्प से समझ लेते हैं, ठीक है। सो ये एक फ़ोटो से आप समझ सकते हैं, बेसिकली ये रियल इमेज है, मैंने खुद से करा था तो मैं यहाँ से आपको अच्छे से समझा देती हूँ। ये आपके Torn Document है जहाँ पर जो पेज के पीसेज हैं वो अलग-अलग फटे हुए पड़े हैं। ऐसे आपको यहाँ पर इस इमेज से आपको कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है कहाँ पे कौन सा पीस है कौन सा नहीं है। अब इसको आपको अरेंज करना है। सबसे पहला काम होता है Torn Document के पीसेस को अरेंज करना। इनको अरेंज करने के लिए सबसे पहले तो आप क्या करेंगे, जितने भी आपके पास Torn Document के पीसेस हैं उनको अपनी एक बड़ी सी टेबल लीजिए, उस पर सारे Documents को जितने भी पीसेस हैं उनको अलग-अलग करके फैला दीजिए। फैलाने का मतलब यह है कि सारे पीसेस आपके सामने एक ही नज़र में आपके सामने होने चाहिए। अब इसमें क्या करेंगे आप, जो आपके एजेस वाले, एजेस का मतलब ये जो कॉर्नर पीस है, जैसे कि इस वाले डायग्राम में आप देखें यहाँ पर मैंने सब सारे जितने भी पीसेस थे उनको अरेंज कर दिया था। तो यहाँ पर जो आपके एजेस के पीसेस होते हैं, ये जो आपके किनारे के पीसेस होते हैं, सबसे पहले आपको काम होता है कि आप इन्हीं को आइडेंटिफाई करें, क्योंकि जब आप इनको आइडेंटिफाई कर लेंगे तो आपको इसको सॉल्व करना बहुत आसान हो जाता है, ठीक है। तो अब आपने सारे जो कॉर्नर के पीसेस थे इनको आपने आइडेंटिफाई कर लिया। अब जब आपने इनको आइडेंटिफाई कर लिया तो आप इसमें से ये देखिए कि ऊपर का पीस कौन सा हो सकता है, नीचे का पीस कौन सा हो सकता है। इसमें से आप जैसे कि ये लाइन वाली कॉपी का पेज है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये आपकी जो रूल है ये इस साइड में है, तो इसमें से ये भी आपका ऊपर का हो सकता है, ये भी आपका ऊपर का हो सकता है, लेकिन इसमें आपका ये वाला ऊपर का हो सकता है, बट ये आपका जब रिवर्स ऑर्डर में आएगा, ठीक है। रिवर्स का मतलब जब आप इसका जस्ट उल्टा कर देंगे, ये वाला सरफेस आप नीचे कर देंगे तब ये ऊपर आएगा, क्योंकि ऐसे आप इसको ऊपर लेके जाएंगे तो ये वाला जो टुकड़ा है सीधा सीधा इसका ऊपर का एज है, तो ये तो ऊपर प्रॉपर फिट हो नहीं पाएगा। तो इस वजह से आपका ऊपर यही आएगा, या तो ये आएगा या तो ये आएगा, लेकिन इसका अगर आएगा तो ये इसका रिवर्स ऑर्डर में आएगा, मतलब उल्टा आएगा, ठीक है। तो वो चीज़ आपकी प्रॉपरली फिट हो नहीं पाएगी, तो इस वजह से यही वाला आएगा। अब आपको इसमें मैच करना है कि इससे रिलेटेड, जैसे कि यहाँ पर ये वाला भी रोल है तो ये वाले रोल के कितने आपके आपके डॉक्यूमेंट के पीसेस हैं, फिर आप उनको ढूंढेंगे, ठीक है। फिर आप उनको लाइन बाय लाइन, जैसे कि जिसमें जिस तरह का कट होता है, जैसे इसमें ऐसा सीधा है, इसमें तिरछा जा रहा है, इसमें फिर से सीधा है जो आपका कट लगा है, तो इसके बेसिस पर आप इनको एक एक करके अरेंज करते हुए चले जाएंगे। उसके अलावा जब आप डॉक्यूमेंट को अरेंज कर रहे होते हैं तो एक तो आप एज वगैरह देखेंगे किसमें किस तरह का फटा हुआ साइड है, आप उसके बेसिस पर देखेंगे। उसके अलावा जो डॉक्यूमेंट है उस पर जो कुछ लिखा हुआ है तो उसको भी आप मैच करते हुए चलेंगे। जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यहाँ पर इस कॉर्नर पे ऑरेंज से लिखा हुआ है और ये आधा लिखा हुआ है, इसका मतलब है कि जो उसका नेक्स्ट पीस आएगा, इसके बाद वाला पीस आएगा, वहाँ पर भी कुछ आपका ऑरेंज पेन से ही लिखा होगा, तो वो आप इस तरह से ढूंढ के इसको अरेंज करके देख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर आप देख सकते हैं ग्रीन है तो यहाँ पर भी थोड़ा सा ग्रीन आएगा। तो इस तरह से आप पूरे डॉक्यूमेंट पर एक एक चीज़ को केयरफुली करते हुए देखेंगे तो आपको पूरा समझ में आ जाएगा कि कौन सा पीस कहाँ पर लगेगा, और इस तरह से करते करते आपके सामने पूरा का पूरा डॉक्यूमेंट अरेंज हो जाएगा, ठीक है। और इसके बाद में आपको वही प्रिजर्वेशन वगैरह की प्रोसेस करनी है, फिर आपको एग्जामिनेशन करना है, वो सारा का सारा मैंने आपको बता दिया है। ये प्रैक्टिकल आप एक बार खुद से करके देखेंगे तो आपको चीज़ें और बेहतर समझ में आ जाएंगी। एक आप पेज लीजिएगा जिस पे कुछ लिखा हो, उसको फाड़ दीजिएगा, जैसे भी मर्जी है वैसे फाड़ दीजिएगा, और फिर आप उसको अरेंज करने की कोशिश करिएगा। फिर आपको समझ में आएगा, जैसे जैसे मैंने बताया है वैसे वैसे करने की कोशिश करिएगा, आपको पूरा समझ में आ जाएगा कि डॉक्यूमेंट को किस तरह से आपको अरेंज करना होता है, ठीक है। थोड़ा सा एफर्ट लगता है और बहुत आसानी से आपका पूरा अरेंज हो जाता है, ठीक है। सो आई होप यहाँ तक आपको चीज़ें बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। मैंने अपना पूरा बेस्ट देने की कोशिश करी है कि आपको चीज़ें बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएँ। फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर से बताइएगा, और ये ज़रूर से बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। और जाने से पहले आपके सामने है एक क्वेश्चन, और ये जो क्वेश्चन था उसका आंसर अब बताना है। सो बेसिकली जो मैंने क्वेश्चन पूछा था तो उसका करेक्ट आंसर है बोथ वन एंड थ्री। जो आपका पर्सपेक्स होता है और जो गम अकेशिया होता है, इन दोनों का ही यूज़ करते हुए आप डॉक्यूमेंट को प्रिजर्व कर सकते हैं। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number four, that is both one and three are the correct answer, ठीक है। सो यहाँ तक आपके सारे के सारे मैंने चीज़ें समझा दी हैं अच्छे से Torn Documents के बारे में, आपको समझ में आ भी गया होगा। एंड ये वीडियो पसंद आ रहा है तो उसको लाइक कर देंगे, और उससे पहले Facebook page and Telegram channel को ज़रूर से ज्वाइन कर लेंगे, क्योंकि यहाँ पर आपको सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। कुछ मैं लेटेस्ट पोस्ट करती हूँ वो आपको मिल जाता है, उसके अलावा कुछ वैकेंसीज़ के बारे में भी वहाँ पर इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। तो इस वजह से इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा, Facebook page and Telegram channel को ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। और साथ में ये बेसिकली जो ब्लॉग था हमारा, ये dot blogspot dot com, ये अब नहीं है, इसकी जगह पर चेंज कर दिया है। जो पुराना वाला था इसको मैंने डिलीट कर दिया है, ठीक है। तो इसको मत ढूंढिएगा, ये आपको वहाँ पर नहीं अवेलेबल मिलेगा। इसकी जगह पर आपको savvy forensics quiz dot blogspot dot com मिलेगा, ठीक है। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो इसको लाइक ज़रूर से कर देंगे, अपने फ्रेंड्स के साथ में ज़रूर से शेयर कर दीजिएगा ताकि उन तक भी क्वालिटी कंटेंट पहुँच जाए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा for daily updates. And thank you so much for joining me here.